Question 8 है, if A B are minus two comma minus two and two comma minus four respectively, यानी ए के कोऑर्डिनेट है minus two comma minus two and B के कोऑर्डिनेट है two comma minus four, find the coordinate of P such that, आपको पी के कोऑर्डिनेट फाइंड करने हैं जब A P is equal to क्या है three by seven A B. A P और ए बी के बीच में रिलेशन दिया गया है, P lie on the line segment A B, और पी कहाँ लाई करता है लाइन सेगमेंट ए बी पे। तो यहाँ पे क्लियरली हमको रेशियो नहीं दिया गया है डायरेक्टली, लेकिन इनडायरेक्ट तरीके से हमको रेशियो गिवन है, तो यहाँ से हम क्लियरली रेशियो फाइंड आउट किया कर सकते हैं। Since, since A P equal to क्या गिवन है, A P is equal to है three by seven A B, ठीक है, ये गिवन है। क्लियरली हमको जब हम रेशियो निकालते हैं तो रेशियो होता क्या है, ए पी अपॉन पी बी, ये रेशियो होता है A P upon P B. Question में जो हमको गिवन है, मैं यहाँ क्या लिख सकता हूं इसको, ये ए बी यहाँ क्या है थ्री अपॉन सेवन के साथ ए बी मल्टीप्लाई में है, क्योंकि मुझे रेशियो के लिए किसकी जरूरत होती है, ए पी अपॉन पी बी की जरूरत होती है, तो मुझे दूर दूर तक पी बी नहीं दिख रहा है, लेकिन ए बी में कहीं ना कहीं पी बी छिपा हुआ है, तो ए बी जो मल्टीप्लाई में है इधर भेजूंगा तो वो ए पी के अपॉन में चले जाएगा। तो मैं इसको कुछ ऐसा लिख सकता हूं, A P upon A B equal to कितना हो जाएगा थ्री बाई सेवन। अब मैं क्या करता हूं, इसको रिवर्स कर देता हूं, रेसिप्रोकल लिख दूंगा इनका, तो ए बी पहुंच जाएगा ऊपर और ए पी पहुंच जाएगा नीचे, और ये हो जाएगा सेवन बाई थ्री। ऐसा होने के बाद क्या ए पी, ए बी को, ए बी को क्या लिखा जा सकता है, ए बी को लिखा जा सकता है, ए बी किन दोनों के मिलने से बन रहा है, A P plus P B. A B की जगह क्या लिखा सकता है, ए पी प्लस पी बी लिखा जा सकता है, डिवाइडेड बाई क्या होगा, नीचे तो ए पी है, इसकी वैल्यू कितनी हो जाएगी सेवन बाई थ्री। अब यहां से इसको आप अलग अलग कर दोगे तो एपी के नीचे एपी, ये एपी क्या हो जाएगा, डिस्ट्रीब्यूट हो जाएगा, एक बार एपी अपॉन एपी होगा, एक बार प्लस पीबी अपॉन एपी, तो यहां से बन जाएगा ये AP upon AP plus PB upon AP, और इधर कितना हो जाएगा, यहां तो सेवन बाई थ्री ही रहने वाला है, तो एपी अपॉन एपी कितना होता है वन, प्लस की जगह प्लस, और यहाँ पे कुछ नहीं करने की जरूरत है आपको, AP upon A B, PB upon AP is equal to हो जाएगा सेवन बाई थ्री। ये जो प्लस वन है ये उधर जाएगा तो क्या बन जाएगा माइनस वन, यहां से बचेगा PB upon AP, PB upon AP is equal to हो जाएगा, वहां क्या था ऑलरेडी, ऑलरेडी वहां तो सेवन अपॉन थ्री था, ये प्लस वन उधर जाके क्या हो गया माइनस वन में कन्वर्ट हो गया। अब हम क्या करेंगे, वन के नीचे कुछ नहीं है, इसका मतलब क्या होगा, वन होगा नीचे, तो वन और थ्री का एलसीएम थ्री, तो यहाँ से पीबी अपॉन, यहाँ से मैं लिख सकता हूँ PB upon AP is equal to LCM कितना आ गया थ्री, तो ये तो सेवन ही रहेगा, लेकिन यहाँ कन्वर्ट होके क्या हो जाएगा ये माइनस थ्री, ठीक है, एलसीएम लेने पे थ्री वन जा थ्री, तो ये हो जाएगा seven upon seven minus three upon three. इसको सॉल्व करके रिजल्ट आएगा हमारा PB upon AP is equal to seven minus three four और upon three as it is रहेगा। लेकिन हमको रेशियो के लिए किसकी जरूरत होती है, एपी अपॉन पीबी। अगर पीबी अपॉन एपी इतना है फोर अपॉन थ्री, तो एपी अपॉन पीबी कितना होगा, इसका रिवर्स कर लेते हैं। तो क्लियरली हम एपी अपॉन पीबी अगर लिखना चाहें इससे तो हम लिख सकते हैं थ्री रेशियो फोर, यानी थ्री अपॉन फोर। तो हमारे पास क्लियरली रेशियो आ चुका है। Therefore, therefore AP ratio PB is equal to क्या लिखा जा सकता है, थ्री रेशियो फोर, ठीक है। तो भाई सेक्शन फॉर्मूले का इस्तेमाल करके हम पी के कोऑर्डिनेट फाइंड आउट कर सकते हैं। तो हम कहेंगे coordinate of P, coordinate of P is equal to क्या होगा, नीचे क्या होता है दोनों जो रेशियो होते हैं वो ऐड हो जाते हैं, थ्री प्लस फोर, इस थ्री को लिख दो इधर, प्लस की जगह प्लस, फोर की जगह फोर, यहाँ पे क्या आएगा, यहाँ पे आएगा आपका एक्स टू, तो एक्स टू की वैल्यू है मेरी टू, तो यहाँ पे आएगा एक्स वन जो कि है माइनस टू, कॉमा अगेन फिर से थ्री प्लस फोर ऐड कर दो, थ्री लिख दो इधर, प्लस की जगह प्लस, फोर की जगह फोर, थ्री के साथ मल्टीप्लाई क्या होगा वाई टू, वाई टू की वैल्यू है माइनस फोर, तो माइनस फोर के साथ मल्टीप्लाई कर दिया, यहाँ आएगा वाई वन यानी माइनस टू। तो इसको कैलकुलेट कर लेंगे, हमें रिजल्ट मिल जाएगा। तो कैलकुलेट करते हैं हम, थ्री टू जा सिक्स और फोर टू जा एट, लेकिन माइनस एट हो जाएगा, नीचे तो सेवन ही होने वाला है। यहाँ थ्री टू जा सॉरी थ्री फोर जा ट्वेल्व, लेकिन माइनस ट्वेल्व, फोर टू जा एट, अगेन माइनस एट हो जाएगा, एंड थ्री और फोर को ऐड करके सेवन। यहाँ से क्लियरली हमको रिजल्ट मिल जाएगा। सिक्स में से माइनस एट कर रहे हैं, ठीक है, तो रिजल्ट नेगेटिव में आएगा माइनस टू अपॉन सेवन। ऐसे ही ये दोनों नेगेटिव के साइन के साथ ऐड हो जाएंगे, ट्वेल्व और एट ऐड होके कितना होता है ट्वेंटी, लेकिन ये आएगा माइनस ट्वेंटी अपॉन सेवन। तो क्लियरली हमें पॉइंट पी के कोऑर्डिनेट मिल चुके हैं minus two and minus two upon seven and minus twenty upon seven. उम्मीद करता हूं आपको ये एक्सप्लेनेशन पसंद आया होगा और समझ भी आया होगा। Thank you and have a nice day.